नमस्कार, मैं doctor Siddharth Jain gastro surgeon Indore में प्रैक्टिस करता हूँ। आज हमारा टॉपिक एक बहुत सीरियस टॉपिक है इन अ सेंस कि ये आ, आपके rectum का मतलब गुदा द्वार जो होता है उसके कैंसर से संबंधित टॉपिक है। ये एक बहुत तेज़ी से बढ़ता हुआ कैंसर है जो पिछले दस सालों में इंडिया में इसकी इंसिडेंस बहुत तेज़ी से बढ़ती जा रही है। Almost now comparable with the western countries. ये बीमारी प्राइमरीली अमेरिका, यूरोप में ज़्यादा देखी जाती थी क्योंकि उनका खाना, उनका रहन सहन, उनके फूड में जो कंस्टिट्यूएंट्स होते हैं उसकी वजह से सी ए rectum मतलब गुदा द्वार का कैंसर, बड़ी आंत का जो आखिरी पोर्शन होता है rectum, उसमें जो कैंसर होता है उसको ये बोला जाता है। सो, ये बहुत कॉमन बीमारी थी यूएस में। इंडिया धीरे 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 यूएस को कैचअप करता जा रहा है और अब सी ए rectum हमारे यहाँ भी बहुत फ्रीक्वेंटली सीन प्रॉब्लम होती जा रही है। तो इसका सबसे कॉमन सिम्टम जो होता है, जो हमें आगाह करता है कि कुछ प्रॉब्लम है पेशेंट के साथ, वो होता है ऑल्टर्ड बावल मूवमेंट्स। सबसे पहले पेशेंट आपको ये बोलता है कि छः महीने पहले तक मेरे मोशंस ठीक थे, अब मुझे बार बार मोशन जाने की ज़रूरत पड़ती है, मेरे मोशन में मुझे ब्लड या कुछ गंदा पानी, इस तरीके के मोशंस होने लग गए। तो ये डॉक्टर के डॉक्टर के एंटीना इस पे खड़े हो जाने चाहिए कि इसको कुछ प्रॉब्लम है। अब अनफॉर्चुनेटली आज की डेट में भी हमारे पास बहुत सारे पेशेंट्स लेट आते हैं। बहुत सारे पेशेंट्स ये सोचते हैं कि मुझे कॉन्स्टिपेशन हो गया है, मेरा पेट साफ़ नहीं हो रहा है, मैंने खाना ठीक से नहीं खाया है, और वो कुछ ओवर द काउंटर लैट्रिन की दवाइयाँ और ये सब चीज़ें लेना शुरू कर देते हैं। जिन पेशेंट्स को ब्लीडिंग होना शुरू होता है वो लोग अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे क्वैक्स हैं आजकल जिनके पास पहुंच जाते हैं और इन सारी चीज़ों को एक बड़ा ब्रैकेट में जो कि कहते हैं पाइल्स, इसमें पेशेंट का पाइल्स का ट्रीटमेंट भी हो जाता है। हमने कई पेशेंट देखे हैं जो पाइल्स का ऑपरेशन भी करवा लेते हैं, तो धागा बंधवा लेते हैं, जला लेते हैं, कुछ कुछ हो जाता है और उसके बाद आते हैं क्योंकि अंदर rectum में कैंसर है। तो ऐसी सिचुएशन में सबसे पहला काम जो आपका डॉक्टर करता है वो है कि लैट्रिन की जगह पर उंगली डाल के जांच करनी होती है। ज़रूरत पड़ती है तो दूरबीन से जांच करनी पड़ती है। इससे आपको ये पता चल जाता है कि अंदर कोई सीरियस इशू तो नहीं है। तो फिर उसके बाद आगे की चीज़ें आपके डॉक्टर डिसाइड करेंगे, आपके साथ मिलके बैठ के बात करेंगे, आपकी एमआरआई होगी और आगे जांचें होंगी और फिर ये डिसीजन लिया जाएगा कि आपको सर्जरी की ज़रूरत है या आपको रेडियोथेरेपी, कीमोथेरेपी करने के बाद सर्जरी की ज़रूरत है। तो ये सी ए rectum अगर समय से पता चल जाए तो ये बहुत अच्छे रिजल्ट्स दे सकती है पेशेंट्स में। तो थोड़ा पेशेंट्स को इसके बारे में आगाह रहना चाहिए, सतर्क रहना चाहिए कि ये सिम्टम सिग्निफिकेंट है। At the same time doctors को भी ये ध्यान रखना चाहिए कि हमको ये बीमारी सबको पाइल्स के ब्रैकेट में ना डालें, एग्जामिन करें और फिर हम उस स्पेशलिस्ट को रेफ़र करें जो ये प्रॉब्लम्स देखते हैं। नमस्कार।